नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Factor में। इस वीडियो में यहाँ पे बात करने वाले Romania T10 का जो नेक्स्ट मुकाबला होगा, जो कि match number 11 and match number 12 और आज के दिन का match number third and match number fourth जो होगा फ्रेंड्स यहाँ पे ACCB vs United के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे आप लोगों को ड्रीम की स्मॉल लीग की प्राइम टीम प्लस आप लोग के लिए यहाँ पे ग्रैंड के लिए कुछ इंपॉर्टेंट और की प्लेयरों के बारे में बात करेंगे, प्लस जो हमारी वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे की पार्ट होता है टॉस फैक्टर, यानी कि टॉस के बाद फ्रेंड्स आप लोगों को किस प्रकार से अपनी टीम में चेंजेस करने, अगर पहले बैटिंग करती है ACCB की टीम तो किस प्रकार के रन, किस प्रकार के विकेट आपको देखने को मिलेंगे, वही अगर यूनाइटेड की टीम पहले बैटिंग करती है तो किस प्रकार के रन, किस प्रकार के विकेट आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि दोनों टीमों को आपस में हम आपको कंपेयर करके बताएंगे कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी टीम वीक है, टॉस के बाद फ्रेंड्स क्या क्या चेंजेस आपको अपनी टीम में करना है। तो आप लोग के लिए मैच बहुत ज़्यादा ईजी होने वाला है, इसलिए फ्रेंड्स आप लोगों से बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से वॉच करिए। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक आप लोग जरूर से कर देना, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप लोग हमारे फाइनल टीम चाहते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हो। कल का रिजल्ट भी आप लोग हमारे टेलीग्राम पे देख सकते हो। पूरी तरह से फ्रेंड्स हम लोगों ने यहाँ पे पूरी तरह से अल्ट्रा से अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया है। आप लोग यहाँ पे हमारी टीम का कॉम्बिनेशन भी देख सकते हो और यहाँ पे जितनी भी लीग है हमने खेली, यहाँ पे ग्रैंड लीग में भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो छह रैंक हमारी आई है फ्रेंड्स, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे देखोगे स्मॉल लीग लगभग जितनी खेली सारी स्मॉल लीग हम लोगों ने विन की है। और एक और ग्रैंड लीग आपको यहाँ पे दिखा लेता हूँ जहाँ पे कि हमारी बारह रैंक ग्रैंड लीग में आई है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप लोग को डेली बेसिस में यहाँ पे बहुत अच्छी टीम्स मिल जाती है। आप लोग क्वालिटी देख सकते हो टीम की किस तरीके से रहती है, चाहे आप लोग ग्रैंड लीग ले लो, चाहे आप लोग स्मॉल लीग ले लो, ठीक है। आप लोगों को हर जगह लगभग फ्रेंड्स जो हमारा रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा जो आफ्टर टॉस फाइनल चेंजेस रहते हैं, जैसे कोई नया प्लेयर खेलता है तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे स्टैट्स प्रोवाइड करा लेता हूँ और आपको जो फाइनल टीम रहती है वो आपको मैं यहीं पे यानी कि टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और जो हमारा वीडियो का फर्स्ट कमेंट होगा उसमें आपको मिल जाएगा, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे जाकर सर्च भी कर सकते हो at the rate Fantasy Factor, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल का नाम भी है। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली यही वाला चैनल ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे फ्रेंड्स इस वाले मुकाबले की बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे टॉस फैक्टर की। तो टॉस फैक्टर को जानने के लिए आपको दोनों टीमों का थोड़ा रिसेंट फॉर्म और जो हेड टू हेड बैटल है ना उनको देखना थोड़ा सा जरूरी है। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली दोनों टीमों के recent form and head to head battle की तरफ। तो फ्रेंड्स रिसेंट फॉर्म की तरफ हम लोग आ चुके हैं। तो ACCB ने टोटल चार मुकाबले इस सीजन में खेले हैं, ठीक है। चार में से तीन मुकाबले आप लोग देखोगे बहुत शानदार तरीके से विन किया, खासकर जो दूसरा मुकाबला इन्होंने बैन के साथ खेला था। देख सकते हो फ्रेंड्स इनके ओपनरों ने ही यार यहाँ पे देख सकते हो एक सौ छियासठ रन यहाँ पे टोटल बनाए थे, यानी कि फ्रेंड्स बहुत गजब की टीम है यहाँ पे ACCB की, ठीक है। इसके अलावा आप लोग देखोगे तो रिसेंटली जो इन्होंने मुकाबला हारा भी है ना उसमें भी इन्होंने बहुत अच्छी यहाँ पे फाइट दी है। देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे दस ओवर में इन्होंने एक सौ उनचालीस रन यहाँ पे बनाए हैं, ठीक है। सिर्फ चार विकेट इनके गिरे, यानी कि फ्रेंड्स ये टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको यहाँ पे नजर आएगी, ठीक है। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे यूनाइटेड की, तो यूनाइटेड की टीम भी यार अच्छी है।
और फ्रेंड्स यहाँ पे यूनाइटेड ने भी चार मुकाबले इस सीजन में खेले, चार में से फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दो मुकाबले उन्होंने हारे हैं जो कि उन्होंने यहाँ पे सीएलजे के साथ हारे हैं और दो मुकाबले उन्होंने विन किया। यानी कि स्टार्टिंग में ये टीम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही थी, लेकिन लास्ट के दो मुकाबले इसने जो सीएलजे के अगेंस्ट में खेले फ्रेंड्स उसमें इसका टीम का थोड़ा सा परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा। लेकिन बीयूजी के साथ देख सकते हो फ्रेंड्स इन्होंने यहाँ पे दोनों के दोनों मुकाबले यहाँ पे बहुत शानदार तरीके से विन किए। और फ्रेंड्स जो एक मुकाबला ACCB ने हारा है ना वो यहाँ पे बीयूजी के अगेंस्ट में ही हारा है, तो इससे आप लोग समझ सकते हो कि यहाँ पे यूनाइटेड की टीम भी बहुत अच्छी टक्कर दे सकती है ACCB की टीम को। ऐसा नहीं कि ACCB की टीम इस मुकाबले को वन साइडेड विन करेगी, अच्छा टक्कर का मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। तो जो सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन आपको इस मुकाबले के लिए लेके चलना है वो चलना फ्रेंड्स छः पाँच का। छः प्लेयर आप लोग यहाँ पे ACCB की तरफ से लेके चलिए और पांच प्लेयर आप लोग यहाँ पे यूनाइटेड की तरफ से लेके चलिए, यही सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन आप लोग के लिए यहाँ पे हो सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। ACCB अगर पहले बैटिंग करेगी तो थोड़ा सा अच्छा स्कोर यानी कि फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पे 130 प्लस ईजिली देखने को मिल सकता है, ठीक है, जिसके इसमें इनके बहुत कम चांसेस है कि ज़्यादा विकेट गिरेंगे, फिर भी तीन से चार विकेट आप लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो इतने विकेट लगभग यहाँ पे ACCB की तरफ से गिर सकते हैं। वहीं मैं बात करूँ अगर यूनाइटेड की टीम पहले बैटिंग करती है तो फ्रेंड्स इनकी तरफ से थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे 95 से और 120 के बीच में आप लोग यहाँ पे रन एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इतने रन लगभग इस टीम के यहाँ पे बन, बनेंगे। और इनके जो विकेट की बात करूँ तो छः से सात विकेट आप लोग इनकी तरफ से या फिर थोड़ा सा ज़्यादा यानी कि सात से आठ विकेट भी आप लोग यहाँ पे इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हो। यानी कि फ्रेंड्स कहीं ना कहीं यहाँ पे ACCB के जो बॉलर है उन्हें थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिलने वाला है एज कंपेयर टू ACCB के बैट्समैन, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ा सा ACCB के जो बॉलर है ना उन पर आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा अपना फोकस करके चलिए। अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे पिच की भी बात करेंगे तो आप सभी को पता फ्रेंड्स ये वाला जो पिच है यहाँ पे थोड़ा सा जो बैट्समैन है ना उन्हें बहुत अच्छा यहाँ पे सपोर्ट मिला, खासकर जो ACCB के बैट्समैन है जी मनन, उन्होंने तो फ्रेंड्स एक बार सेंचुरी एक बार 83 रनों के यहाँ भी यहाँ पे इनिंग खेली है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मरोआ वाराणसी क्रिकेट ग्राउंड जो है ये बहुत अच्छा बैटिंग ट्रैक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को फ्रेंड्स बैट्समैनों को ज़्यादा प्रेफरेंस मेरे हिसाब से देके चलनी है। और बॉलिंग सेक्शन में मैं अगर जाऊँ तो यहाँ पे स्पिनर पेसर में आप कंपैरिजन करके देखोगे तो पेसर को यहाँ पे ज़्यादा अच्छी हेल्प मिलती है एज कंपेयर टू स्पिनर, ठीक है। तो आप अपनी टीम में थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा पेसरों के साथ जाने की कोशिश करिए। स्पिनरों को अगर आप लोग को इग्नोर करना पड़े, छोड़ना पड़े तो आप लोग स्पिनरों को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन पेसर को आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा अपनी टीम में इंपॉर्टेंस देना, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स टीम के इस पिच के ऑन एन एवरेज स्कोर की, तो यहाँ पे लगभग फ्रेंड्स आप लोगों को 125 के आसपास आपको यहाँ पे ऑन एन एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। इंग्लैंड की तरफ तो यहाँ पे सबसे पहले ACCB की जो प्लेइंग इलेवन है उनका जो लास्ट का प्लेइंग इलेवन आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। जी मनन यहाँ पे फ्रेंड्स पूरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म यानी कि जीरो पे आउट हो गए थे, लेकिन फ्रेंड्स बहुत अच्छे बैट्समैन है, एक बार सेंचुरी भी यहाँ पे लगा चुके हैं, एक बार फ्रेंड्स 83 रनों की भी इनिंग खेल चुके हैं, ठीक है। तो बहुत ज़बरदस्त बैट्समैन है। इस मैच में जीरो पे आउट हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि हर मैच में जीरो पे आउट हो गए, ठीक है। इनके साथ फ्रेंड्स यहाँ पे अंधका आए थे, तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करेंगे आनंदा की, तो आनंदा ने यहाँ पे फोर्टी रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी। और सबसे अच्छी बात यह है आनंदा की, तो आठ क्रेडिट में आपको ये अवेलेबल है Dream11 में, तो आप लोगों को क्रेडिट को मैनेज करने के लिए भी इस मैच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पे अब्दुल आसिफ आएंगे, बॉलिंग सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स दो मैचों में इन्होंने बहुत अच्छी बैटिंग भी की, एक बार सिक्सटी रन ये लास्ट के मैच में बनाए, इससे पहले फ्रेंड्स इन्होंने एक बार सेवेंटी रनों की इनिंग खेली। तो फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप लोग के लिए अब्दुल आसिफ हो जाएंगे, जो कि बॉलिंग सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे एज ए मतलब टॉप ऑर्डर में बैट्समैन यहाँ पे आ जाएंगे फ्रेंड्स, और बॉलिंग से भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको करके दे सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए यहाँ पे अब्दुल आसिफ हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे असाद अब्बास है जो कि इनके विकेट कीपर है, चौदह रन यहाँ पे इन्होंने बनाए। फिर यहाँ पे शहीद उल्लाह है, इन्होंने एक रन और यहाँ पे सेमी उल्लाह ने चार रन बनाए, ठीक है। बात करें फ्रेंड्स इन्होंने सामने वाली टीम के तीन विकेट निकाले, तो इसमें आप लोग इनकी बॉलिंग भी यहाँ पे देख सकते हो। अब्दुल आसिफ ने दो ओवर डाले, पैंतीस रन यहाँ पे दिए, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपको पता है टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर रहे हैं और फ्रेंड्स अच्छी खासी बॉलिंग भी करा लेते हैं, ईजिली इनको एक से दो विकेट भी यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे सेमी उल्लाह की बात करूँ तो दो ओवर इन्होंने डाले, इक्कीस रन दिए, एक विकेट यहाँ पे निकाला, ठीक है। सईद उल्लाह की बात करूँ तो इन्होंने भी दो ओवर डाले, पच्चीस रन दिए, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स मोहम्मद जकारिया की बात करूँ, इन्होंने भी दो, एक ओवर डाला था, तेईस रन दिए, बहुत महंगे साबित हुए, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स इनके जो कैप्टन है यहाँ पे एस सिंह यानी सुखविंदर सिंह, इन्होंने यहाँ पे दो ओवर डाले, दो विकेट यहाँ पे निकाले, सत्रह रन ओनली दिए, ठीक है। फिर यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे एच आई डिकोई है, इन्होंने फ्रेंड्स स्टार्टिंग में ओपन भी किया था और स्टार्टिंग में बहुत अच्छी बैटिंग भी ये कर रहे थे, लेकिन अभी आप लोग देख रहे हो बहुत नीचे ये आ रहे हैं और एक ही ओवर इन्होंने डाला जिसमें इन्होंने सोलह रन दिए, तो इनको भी आप लोग थोड़ा सा इग्नोर करके यहाँ पे चल सकते हो, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे दोनों टीमों की यानी कि दूसरी टीम की यहाँ पे प्लेइंग की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग यूनाइटेड की प्लेइंग इलेवन देख सकते हो। इन्होंने जो लास्ट का मैच खेला था सीएलजे के अगेंस्ट में, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पे इनकी तरफ से यहाँ पे रमेश रसना ने फ्रेंड्स यहाँ पे ओपन किया था, बहुत अच्छे बैट्समैन ये भी है, ठीक है। बारह रन लास्ट के मैच में बनाए थे। इनके साथ फ्रेंड्स यहाँ पे अली हुसैन ने ओपन किया था, इन्होंने भी पंद्रह रन बनाए, ये भी अच्छे बैट्समैन है। इन दोनों को तो आपको पिक करना ही करना, दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे एस वर्सेस आए थे, ये भी इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, ठीक है। लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए थे। फिर यहाँ पे सनातन ओझा है फ्रेंड्स, यहाँ पे थर्टी नाइन रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी। इसके लिए यहाँ पे राजकुमार आए थे एक रन, फिर यहाँ पे रोहित कुमार ने दस रन, ठीक है। राजकुमार और रोहित कुमार ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इनके पास देख सकते हो फ्रेंड्स स्टार्टिंग के दोनों तीनों आपको लेने हैं। फिर यहाँ पे राजकुमार रोहित कुमार ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है, दोनों में से एक को तो आप लोग पिक कर ही लेना। फिर यहाँ पे मनानी धरिंद्रा है, इन्होंने सात रन यहाँ पे बनाए फ्रेंड्स। फिर यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आफ्ताब कयानी है, इन्होंने यहाँ पे जीरो पे आउट हो गए थे। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे देविंदर है, इन्होंने यहाँ पे दो रन बनाए, ठीक है। बात करेंगे इनकी तरफ से जो बॉलिंग इन्होंने कराई, सामने वाली टीम के इन्होंने टोटल छह विकेट निकाले, जिसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे शांतनु वशिष्ठ ने दो ओवर डाले, तैंतीस रन दिए, दो विकेट निकाले, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करने आ रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे शांतनु वशिष्ठ आप लोग के लिए हो जाते हैं। राजकुमार की बात करो, दो ओवर इन्होंने भी डाले, अट्ठाईस रन दिए, दो विकेट निकाले, तो राजकुमार भी आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे होने वाले। बैटिंग से भी फ्रेंड्स ये बंदा बहुत जबरदस्त है, ठीक है। ग्रैंडिंग में तो डेफिनेटली एक से दो टीमों में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे देना। अब तो आपका यानी की बात करो, दो ओवर डाले, पच्चीस रन दिए, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला, ठीक है। अली जैन की बात करो, एक ही ओवर डाला, पंद्रह रन दिए, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला। अली हुसैन की बात करो, दो ओवर डाले, सोलह रन दिए, कोई एक विकेट इन्होंने यहाँ पे निकाला, ठीक है। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे रमेश है, रमेश भी आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट यार हो जाता है। दूसरे मैच में इन्होंने बहुत अच्छे विकेट निकाले थे, ठीक है। तीन विकेट मेरे हिसाब से निकाले थे, मुझे कंफर्म याद नहीं है। और फ्रेंड्स पहले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग यहाँ पे की थी, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे एक ओवर डाला है, छह रन यहाँ पे दिए हैं, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला है। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे जो हमारी Dream11 की टीम बन के आई, आखिर किस प्रकार से बन के आई, कौन कौन से प्लेयर हम लोगों ने अपनी टीम में पिक किया, किस तरीके से कॉम्बिनेशन यहाँ पे बन गया है, ठीक है। तो जल्दी से मैं फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पे कॉम्बिनेशन अपना दिखा लेता हूँ।
और साथ साथ में आपको मैं यहाँ प्लेयर वाइज भी बता देता हूँ यार, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, हम लोगों ने सिंपली विकेट कीपर सेक्शन में रोहित कुमार को पिक किया। आपके पास यहाँ पे एस अब्बास एक और ऑप्शन अवेलेबल है, लेकिन आपको थोड़ा सा क्रेडिट का इशू आएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे आर कुमार को लिया। चार बैट्समैन ने यहाँ पे पिक किया है, आर सतीसन, ठीक है। आर सतीसन की बात करो तो देख सकते हो फ्रेंड्स, लास्ट सेकंड जो मैच आपको बता रहा था उसमें इन्होंने पाँच विकेट निकाले, मैं तीन कह रहा था, इन्होंने पाँच विकेट निकाले। और पहले मैच में इन्होंने एटी एट रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली, तो बहुत अच्छे चॉइस यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए होने वाले। जी मनन के बारे में आप लोग ऑलरेडी जानते हो कि फ्रेंड्स फर्स्ट वाले मुकाबले में यहाँ पे एक सौ बारह रन बनाए थे और दूसरे मुकाबले में आपको पता है फ्रेंड्स यहाँ पे 83 रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी, ठीक है। दो मैचों में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे जी मनन करा, तो ये भी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए होने वाला है। यानी कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोनों के दोनों बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन है। अली हुसैन की बात करो तो फ्रेंड्स इन्होंने भी जो लास्ट सेकंड मैच इन्होंने खेला था इसमें इन्होंने चार विकेट निकाले और बाईस रन यहाँ पे निकाले, ठीक है। लास्ट के मैच में फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा पंद्रह रन और एक विकेट इन्होंने निकाला, तो इंपॉर्टेंट अली हुसैन भी आप लोग के लिए होने वाला है, ठीक है। एस आनंदा की बात करूँ तो लास्ट के मैच में आप लोगों ने देखा फोर्टी फोर रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी और फ्रेंड्स आठ क्रेडिट में अवेलेबल है, तो हमारे क्रेडिट को मैनेज करने के काम भी आ जाएंगे, ठीक है। फिर तीन ऑलराउंडर मैंने यहाँ पे लिया एस वशिष्ठ, आर कुमार, ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे एस उल्ला, ठीक है, तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है। आप ग्रैंड लीग वगैरह में फ्रेंड्स यहाँ पे आई डोयकी को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग का जो मैच इन्होंने खेला था इसमें इन्होंने चालीस रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी, ओपन किया था, तो ठीक है, तो हो सकता है इस मैच में क्या पता से ओपन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट ये भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए हो जाएंगे, सिर्फ ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है, ये चीज़ भी आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बॉलिंग सेक्शन की, तो देख सकते हो तीन बॉलरों तीन बॉलरों के साथ मैं यहाँ पे गया हूँ। अब्दुल आसिफ आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता लास्ट के मैच सिक्सटी रनों की बहुत अच्छी इनिंग खेली थी। इसके अलावा जो लास्ट मतलब जो इससे पहले इन्होंने एक और मैच खेला जिसमें इन्होंने सेवेंटी फाइव रन और दो विकेट यहाँ पे निकाले थे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से यार आप लोगों के लिए अब्दुल आसिफ भी हो जाएंगे। फिर यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स एस सिंह की, तो एस सिंह भी, सुखविंदर सिंह भी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए हो जाएंगे। लगभग हर मैच में इस बंदे ने विकेट निकाले, तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ग्रैंडिंग में जरूर से दे देना, ठीक है। फिर यहाँ पे एस अली जैन है, एस अली जैन भी फ्रेंड्स लगातार विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपके पास जो और ऑप्शन बचते हैं यहाँ पे आप फ्रेंड्स यहाँ पे जा सकते हो ए जवर के साथ, लेकिन इनकी बात करूँ तो फ्रेंड्स इन्होंने अभी तक आप लोग देखोगे तो कुछ खास यहाँ पे नहीं किया। लास्ट के मैच जब इन्होंने सिर्फ दो कैच पकड़े थे, बॉलिंग मतलब जीरो के बराबर यहाँ पे कराई इन्होंने अभी, तो इनको आप लोग सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बाकी स्मॉल लीग में ये तीनों बॉलर आप लोग कंफर्म है, इन तीनों के साथ ही जाना। बाकी आप लोग चाहो तो थोड़ा सा जो चेंजेस कर सकते हो आप लोग बैटिंग सेक्शन में और ऑलराउंडर सेक्शन में कर सकते हो। हम लोग बात करें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, तो फ्रेंड्स आर सतीसन को मैंने कैप्टनसी दी है, जी मनन को मैंने वाइस कैप्टनसी दी है। आप चाहो तो जी मनन को ना कैप्टनसी भी दे सकते हो, क्योंकि ये बंदा ना बहुत अच्छा बैट्समैन है, एक बार सेंचुरी एक बार 83 रन भी बना चुका, लेकिन ये सिर्फ बैटिंग करता है, इसलिए मैंने इसको सिर्फ यहाँ पे वाइस कैप्टनसी दी है। और वहीं बात करूँ आर सतीसन की, तो ये ओपनिंग भी करेंगे और फ्रेंड्स दो बार बॉलिंग भी डालेंगे, इसलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन सॉरी कैप्टनसी दी है। आपके पास एक और ऑप्शन यहाँ पे है अब्दुल आसिफ, तो अब्दुल आसिफ को भी आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, ये भी बहुत ज़बरदस्त चॉइस है, ठीक है। आप लोगों को पता लास्ट का मैंने सिक्सटी रन बनाए, उससे पहले भी एक मैच सेवेंटी फाइव रन प्लस दो विकेट निकाल चुका। तो फ्रेंड्स ये दोनों कंडीशन में आप लोग के लिए एक अच्छा वाइस कैप्टन मेरे हिसाब से हो सकता। आप लोग कैप्टनसी यहाँ पे आर सतीसन को वाइस कैप्टनसी यहाँ पे अब्दुल आसिफ को भी आप लोग दे सकते हो। इस तरीके से भी आप लोग अपना कॉम्बिनेशन बना सकते हो। बाकी जो दूसरा ऑप्शन आपके पास बचता है जी मनन को भी आप लोग यहाँ पे वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करूंगा आप लोगों को ये वीडियो ओवरऑल पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट आप लोग जरूर से करना। पहली बार अगर आप लोग इस चैनल पे आए हो, कुछ भी अच्छा लगा चैनल पे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे जरूर से ज्वाइन हो जाना, ठीक है। तो bye bye friends, good luck आप सभी लोगों को इस मैच का।